हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम computer operator post code 848 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। हम फर्स्ट 40 क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके प्योरली Computer gk से रिलेट करते हैं। ये क्वेश्चंस आपके JOAIT नॉन यूनिवर्सिटी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके अपकमिंग एग्जाम जो हमारे HPPSC के थ्रू होते हैं, स्पेशली फॉर JOAIT या जैसे COMPUTER OPERATOR, इन एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा first question. With respect to a network interface card, the term 10 by 100 refers to. आपको बताना है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड के संबंध में 10 बाय 100 पद से क्या अर्थ है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option C, megabyte per seconds. Next question देखते हैं। A hard disk is divided into tracks which are further subdivided into. आपको बताना है जो आपकी हार्ड डिस्क है वो हमारी ट्रैक्स में डिवाइडेड होती है, फिर वो फर्दर जो हमारी सब डिवीजन होता है उसका वो किसमें होता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option B, sectors. Next question है आपका, in laser printer technology what happens during the conditioning stage. आपको बताना है जो हमारे जैसे लेज़र प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी होती है उसमें जो कंडीशनिंग स्टेज होती है उस दौरान क्या होता है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option B, a uniform negative charge is placed on the photosensitive drum. Next question है हमारा, what product is used to clean smudged keys on a keyboard. आपको बताना है जो कीबोर्ड की गंदी आपकी जो कीज़ होती हैं उनको साफ करने के लिए आप कौन सा पदार्थ उपयोग करते हैं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, all purpose cleaner. Next question है, the move, the mouse pointer moves erratically, what is the possible cause. The mouse, आपको बताना है अगर आपका जो माउस का जो पॉइंटर है वो अनियमित रूप से चल रहा है तो इसका क्या कारण हो सकता है। देखिए अगर इज़ नॉट कनेक्टेड तो, तो चलेगा ही नहीं, ठीक है। Driver is not installed properly तो भी नहीं, has an incorrect I Q R setting तो भी मुश्किल है। तो बॉल इज़ डर्टी, इसमें वो चल भी सकता है नहीं भी चल सकता है, ठीक है। तो option A is the correct answer. Sometime आपने देखा होगा अगर आप अपने माउस को बहुत लंबे टाइम तक यूज़ नहीं कर रहे हैं तो समटाइम उसका जो राइट या आपका लेफ्ट क्लिक होता है वो चलता ही नहीं है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप जो भी आपका मान लीजिए आपका राइट क्लिक नहीं चल रहा है तो आप 50 टू 70 टाइम्स अराउंड उसको रेगुलरली प्रेस कीजिए, ठीक है। और आप देखेंगे जो उसमें कार्बन जमा जमा होने के कारण वो बंद हुआ था वो दोबारा से चलना स्टार्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six, what command is use to reset a modem when using the A T command set. आपको बताना है ए टी कमांड सेट का उपयोग जब किया जाता है तो मॉडम के रीसेट के लिए कौन सी कमांड को यूज़ किया जाता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option A, A T Z. Question number seven, in inkjet technology the droplets of ink are deflected by. आपको बताना है जो हमारी इंकजेट टेक्नोलॉजी होती है, जो इंक की ड्रॉप्स होती है वो <coughs> आई एम सॉरी किसके द्वारा डिफ्लेक्ट होती हैं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर सेवन का option A, multi directional nozzles. Question number eight, which provides the fastest access to a large video files. आपको बताना है नीचे दिए गए ऑप्शंस में से सबसे ज़्यादा तेज एक्सेस आपकी जो लार्ज वीडियो फाइल्स होती हैं उनके लिए कौन प्रोवाइड करवाता है। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर है option B, S C S I hard drives. Next question है हमारा R S two thirty two is a standard that applies to. आपको बताना है एक टर्म है आर एस टू थर्टी टू, ये किसके लिए अप्लाई होती है। नाइन्थ का जो हमारा राइट आंसर है option A, serial ports. Next question है which help prevent power surges. आपको बताना है जो हमारे विद्युत जो सर्जिस या पावर सर्जिस होते हैं उनको बचाने में क्या मदद करता है। तो उसका जो हमारा राइट आंसर है option A, surge suppressor. Next question है आपका question number eleven, when is the risk of electrostatic discharge is the greatest. आपको बताना है जो किस किस समय पर या किस टाइम पर आपका जो इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज है उसका रिस्क सबसे ज़्यादा होता है। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी, जब आपकी ह्यूमिडिटी सबसे लो होती है, लो ह्यूमिडिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, what is a common language that computer use to talk with one another on a network. आपको बताना है कौन सी वो लैंग्वेज होती है जिसके थ्रू कंप्यूटर आपस में एक नेटवर्क में बात करते हैं। इसका जो हमारा राइट आंसर है option C, protocols. Option C is the right answer. Next question है हमारा question number thirteen, in M S DOS what commands you will use to display system date. आपको बताना है जो हमारा M S disk operating system होता है, डॉस की फुल फॉर्म, उसमें अगर आपको डिस्प्ले करनी है डेट तो आप कौन सी कमांड को यूज़ करोगे। इसका जो हमारा राइट आंसर है option A, date command.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fourteen, maximum length of D O S command using any optional parameter is. आपको बताना है आपकी जो मैक्सिमम लेंथ है D O S command using operational parameter की वो कितनी है। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का हमारा जो राइट आंसर है option C one twenty seven characters. अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आप जितने भी हमारे एग्ज़ाम हो रहे हैं HPPSC के, अगर आप उनके पी डी एफ या आंसर कीज़ देखना चाहते हैं तो आप H P exams dot in पर Visit कर सकते हैं और आप फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं एच एस गुरु, और इनका टेलीग्राम भी है इसी नाम से, तो आप इस चैनल को विजिट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fifteen, in Unix which command is use to remove a file. आपको बताना है यूनिक्स में आपकी कौन सी कमांड एक फाइल को रिमूव करने के लिए यूज़ होती है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option B R M. I am sorry. Next question है the agency that sits between the user and the Unix system is called is. आपको बताना है यूनिक्स सिस्टम और सिट्स के बीच जो command user and Unix system के बीच में जो कमांड होती है या एजेंसी होती है वो कौन सी है इसमें से। तो इसका जो राइट आंसर है हमारा option C shell. What T C P I P protocol is used for remote terminal connection services. आपको बताना है कौन से आपके जो प्रोटोकॉल्स होते हैं वो हमारे रिमोट टर्मिनल कनेक्शन सर्विसेज के लिए यूज होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो राइट आंसर है हमारा option C telnet. Which command is use to create a Linux installation boot floppy. आपको बताना है कौन सी कमांड यूज होती है आपकी लिनक्स इंस्टॉलेशन हुट फ्लॉपी के लिए। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन अट्ठारह का option D, D D and rewrite. Next question है what command do you use to create Linux file system. आपको बताना अगर आपको लिनक्स फाइल सिस्टम में आपको लिनक्स फाइल सिस्टम को आपको क्रिएट करना है तो आप कौन सी कमांड को यूज़ करेंगे। इसका जो हमारा राइट आंसर है option B M K F S. Which layer of O S I model are managed by a network protocol such as Microsoft Net B U I. तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option A network and transport. Next question है हमारा अ ट्रस्ट रिलेशनशिप। आपको बताना है ट्रस्ट रिलेशनशिप के संबंध में इनमें से कौन सी कंडीशन सही है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का option B is the correct answer. Is an administrative and communication link created between two Windows N T server domains.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty two, what is the term use for describing the judgmental और common sense part of problem solving. आपको बताना कौन सी टर्म यूज़ होती है आपकी जजमेंटल और कॉमन सेंस पार्ट के लिए प्रॉब्लम सॉल्विंग में। इसका जो हमारा राइट आंसर है option A, heuristic. Next question है visual clues that are helpful in computer vision vision include. आपको बताना जो हमारे विजुअल क्लूज होते हैं वो कंप्यूटर विजन में उनमें से किस किस के द्वारा बने होते हैं या क्या उसमें ऐड इंक्लूड होता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, both A and B. तो आपके ए एंड बी ऑप्शन क्या है, कलर एंड मोशन ऑब्वियस है, depth and texture. Question number twenty four, if a robot can alter its own trajectory in response to external condition it is considered to be. आपको बताना है जो हमारा रोबोट है अगर वो अपने पाथ को चेंज कर सकता है अकॉर्डिंग टू एक्सटर्नल कंडीशंस तो उस रोबोट को हम क्या कहेंगे। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option A, intelligent robot. Next question है an artificial intelligence technique that allow computer to understand association and relationship between objects and event is called. आपको बताना है कि जो हमारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक होती है जो कंप्यूटर को अंडरस्टैंड और एसोसिएट करने में हेल्प करती है बिटवीन ऑब्जेक्ट एंड इवेंट, उसको हम क्या कहते हैं। इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, pattern matching. Next question है हमारा what is the name of computer program that simulates the thought process of human being. आपको बताना है अगर आपको कंप्यूटर प्रोग्राम के बारे में बात करें जो आपके ह्यूमन बीइंग के थॉट प्रोसेस को एनालिसिस करता है या उसका सिमुलेशन करता है या उसके बारे में बताता है, तो उस प्रोग्राम को क्या कहेंगे। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option B, expert system. Next question है a report generator is used to. आपको बताना है रिपोर्ट जनरेटर क्या यूज़ करता है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option B, print files on paper. Next question है which is not a logical database structure. आपको बताना है इनमें से कौन सा लॉजिकल डेटाबेस स्ट्रक्चर नहीं है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, chain. Next question है हमारा which language is use to use by most of the D B M S for helping their user to access data. आपको बताना कौन सी लैंग्वेज जो हमारा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होती है उनमें डेटा एक्सेस करने के लिए यूज़ होती है। इसका जो हमारा right answer option B, query language. A tuple is equivalent to a. आपको बताना है जो हमारा एक टपल या ट्यूपल जिसे हम कहते हैं वो किसके बराबर होता है। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, रिकॉर्ड के बराबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a top to bottom relationship among the items in a database is established by a. आपको बताना जो हमारे टॉप टू बॉटम रिलेशनशिप होते हैं एक डेटाबेस की आइटम्स हैं वो किसके द्वारा एस्टेब्लिश किए जाते हैं। इसका जो हमारा राइट आंसर है option C, hierarchical schema. Next question है, the language used in application program to request data from DBMS is referred to as. आपको बताना है कौन सी लैंग्वेज जो आपके डीबीएमएस में यूज़ होती है अगर आप किसी भी प्रोग्राम के लिए डेटा रिक्वेस्ट करते हो, तो उसका जो हमारा right answer option A D M L. Next question है एन ऑडिट ट्रायल। आपको बताना ऑडिट ट्रायल क्या होता है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option B is a recorded history of operation performed on a file. Next question है controls of data communication deal with. आपको बताना है कि डेटा संचार का नियंत्रण किससे संबंध रखता है। इसका जो हमारा right answer option D all of these. Which is not an important principle for evaluating the raw data for decision making. तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा option C average. Next question है the analysis and design of application system are the responsibility of. आपको बताना है एप्लीकेशन सिस्टम के विश्लेषण और डिज़ाइन की जिम्मेदारी किसकी होती है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option C system analyst. Which is a brief message to an operator that describe what data are to be entered. तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option A prompt. Next question है data has to be dash before it can be converted into information. आपको बताना है क्या प्रोसेस होता है कि जब आपको डाटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हैं, उसके बीच के जो स्टेप्स होते हैं उसको हम क्या कहते हैं। इसका जो आंसर प्रोसेसिंग है, option is the A is the correct answer, processed. Data has to be processed before it can be converted into information. Encryption is being used primarily with. आपको बताना जो हमारा इंक्रिप्शन होता है वो किसमें प्राइमरली यूज होता है। तो इसका जो हमारा right answer option D data communication. जैसे हमारे व्हाट्सएप पे डेटा इंक्रिप्शन होते हैं, ठीक है, आप आपका मतलब एंड टू एंड इंक्रिप्शन होता है, उसी टाइप का कुछ ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है a key verifier machine is used in controlling. आपको बताना है की वेरीफाइंग मशीन होती है वो किसको कंट्रोल करने के लिए यूज़ होती है। इसका जो हमारा right answer option A transaction entry. तो ये थे फर्स्ट फोर्टी क्वेश्चंस। टोटल इसमें वन ट्वेंटी क्वेश्चन आपके कंप्यूटर नॉलेज से आए थे, Computer gk से आए थे। ये फोर्टी क्वेश्चन हम कर चुके हैं। रिमेनिंग पार्ट में हम फोर्टी एंड फोर्टी क्वेश्चंस और देखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Have a good day.